हेलो इलेवेंथ क्लास पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि संविधान हम का निर्माण कैसे हुआ, संविधान का अर्थ क्या है और हमारी जो संविधान सभा बनी थी उसका स्वरूप कैसा था। जिसमें हमने देखा था कि हमारे संविधान को बनने में दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन का समय लगा था और इतनी कड़ी मेहनत के बाद हमारे देश का संविधान बनकर तैयार हुआ और जिसके अनुसार ही हमारे देश का शासन चलाया जाता है। ठीक है, उसमें हमने संविधान के अर्थ पढ़ा था कि संविधान एक ऐसा दस्तावेज होता है जिसमें उन सभी नियमों और कानूनों का उल्लेख होता है, किया जाता है, जिसके द्वारा एक देश का शासन सुचारू रूप से चलाया जाता है। उसके अंदर ही बताया जाता है कि एक देश की सरकार के कितने अंग होंगे, प्रत्येक अंग के क्या कार्य होंगे, क्या कर्तव्य होंगे, नागरिकों के क्या अधिकार होंगे। तो इन सबको एक लिखित रूप में, एक दस्तावेज के रूप में संविधान के अंदर लिख दिया जाता है स्पष्ट रूप से। अब बच्चों क्वेश्चन ये उठता है कि आखिर संविधान की आवश्यकता होती क्यों है, क्या ज़रूरत है हमें संविधान की? ठीक है, संविधान की आवश्यकता आखिर क्यों है, क्या रीजंस हैं कि एक देश में संविधान होना ही चाहिए। सबसे पहला हमारा रीज़न आता है देश में अनुशासन, शांति एवं व्यवस्था बनाए रखने के लिए। देखो बच्चों, हमें हमारी लाइफ में, चाहे हम एक घर में रह रहे हों, समाज में रह रहे हों या एक देश या विश्व में रह रहे हों, सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है अनुशासन, डिसिप्लिन, शांति और व्यवस्था। और इन सबको स्थापित करने वाला कोई ना कोई तो होगा ही, किसी ना किसी के द्वारा तो स्थापित किया ही जाएगा। जैसे तुम अपने घर में देखो, घर में तुम्हें कौन डिसिप्लिन में रखता है? अगर तुम कुछ गलत करते हो तुम्हें कौन टोकता है? मम्मी पापा या बड़े भाई बहन। ठीक है, अगर वो तुम्हें नहीं टोकेंगे, नहीं रोकेंगे, तुम क्या करोगे? अंधाधुंध दंगे मचाओगे, पूरे घर को अस्त व्यस्त कर दोगे, मगर तुम्हें कोई रोकने वाला नहीं होगा, तो तुम डिसिप्लिन में नहीं होंगे। ये घर की बात हुई। अब तुम अपने स्कूल को ही ले लो। मान लो स्कूल में कोई डिस डिसिप्लिन या कोई कानून नहीं है, कोई नियम नहीं है। स्कूल में सिर्फ तुमसे ये कहा गया, भाई बच्चों बस तुम आओ और अपनी अटेंडेंस दर्ज कराकर चले जाओ, कोई भी किसी भी प्रकार की स्ट्रिक्टनेस नहीं हो, तो तुम क्या करोगे? जाहिर सी बात है, जिसकी जब आँख खुलेगी सुबह, वो तब आकर स्कूल में आएगा, अपनी अटेंडेंस लगाएगा और चला जाएगा।
हमारे स्कूल का टाइम क्या है? गर्मियों में सात बजे और सर्दियों में साढ़े सात बजे। लेकिन ये टाइम किन के लिए है? जो अनुशासन में होंगे उनके लिए ही ना। लेकिन मान लो ये टाइमिंग ख़त्म कर दी गई कि भाई कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, बस तुम कभी भी स्कूल में आ जाओ और आकर चले जाओ, तो क्या करोगे? कोई दस बजे उठ रहा है तो दस बजे स्कूल में आ रहा है, कोई नौ बजे उठ रहा है तो नौ बजे उठ रहा है, कोई बिल्कुल छुट्टी के टाइम बारह चालीस पे आया, फटाफट भाग के आया, अटेंडेंस लगाई और भाग लिया, है ना? क्योंकि कोई स्ट्रिक्टनेस तो है ही नहीं, कोई नियम तो है ही नहीं, कोई कानून तो है ही नहीं। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा स्कूल में? अस्त व्यस्तता, है ना? कोई कभी भी अपनी मर्जी से आ रहा है, कभी भी जा रहा है, तो ये पूरे स्कूल में अस्त व्यस्तता फैल जाएगी। इसी तरीके से स्कूल में क्या रखे जाते हैं? टाइम टेबल्स, कि भाई अब इतने बजे से इतने बजे तक तुम्हारा इंग्लिश का पीरियड होगा, इंग्लिश पढ़नी है। इस समय Political Science का पीरियड होगा, Political Science पढ़नी है। या इस समय हिस्ट्री का पीरियड होगा, हिस्ट्री पढ़नी है। मान लो अगर ये टाइम टेबल ना हो तो सबको अपनी मर्जी करने की छूट दे दी जाए, फिर क्या होगा? कोई भी किसी भी पीरियड में जा रहा है मर्जी से। मेरा मन इंग्लिश पढ़ने का है तो भैया मैं तो इंग्लिश की क्लास में जा रही हूँ, मुझे नहीं पढ़नी Political Science. दूसरा कह रहा है मुझे नहीं पढ़नी इंग्लिश की क्लास, मुझे तो आज हिस्ट्री पढ़नी है, तो वो हिस्ट्री क्लास में चला गया। यानी हर क्लास में बच्चा जो है अस्त व्यस्तता से इधर उधर घूमता रहेगा, भैया मेरी मर्जी है मैं कहीं भी जाऊँ, स्कूल में कोई कानून थोड़ी ना है, कोई टाइम टेबल थोड़ी ना है, तो वो कहीं भी जा रहा है। इसी तरीके से मान लो ड्रेस कोड भी ना हुआ तो क्या करोगे? जो लड़कियां वो तो अपना फैशन के कपड़े रोज़ पहन पहन कर आ जाएंगी और दूसरे उन्हें निहारते रहेंगे। पढ़ाई लिखाई में तो मन लगेगा नहीं, बस दूसरों के फैशन देखने में ही लगा रहेगा। तो एक छोटे से स्कूल का हमने जब एग्जाम्पल लिया तो हम क्या देखते हैं कि एक स्कूल में अगर कोई नियम नहीं है, कोई कानून नहीं है, कोई टाइम टेबल नहीं है, कोई स्ट्रिक्टनेस नहीं है, तो सिचुएशन में क्या हुआ? उस स्कूल में अस्त व्यवस्था फैल जाएगी। बच्चे इधर से उधर भाग रहे हैं, कूद रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं, पर कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। तो क्या होगा? स्कूल में अशांति फैलेगी, कोई भी किसी को मार पीट के भाग रहा है, कोई मतलब नहीं है, रोकने वाला कोई है ही नहीं। तो स्कूल में क्या फैल जाएगी? अस्त व्यस्तता। तो ये तो एक छोटे से स्कूल की बात हुई। अगर सड़कों पर भी कोई नियम कानून नहीं होगा तो क्या होगा? कोई भी किसी भी दिशा से आ रहा है, किसी भी स्पीड से आ रहा है और दूसरे को मार पीट के भागे जा रहा है, तो सड़क पे अस्त व्यवस्था फैल जाएगी। ऐसा क्यों हुआ? ये अस्त व्यवस्था क्यों फैली तुम्हारे घर में या स्कूल में या सड़क पर? क्योंकि कोई नियम ही नहीं था, कोई कानून ही नहीं था, कोई रोकने टोकने वाला ही नहीं था। तो हम क्या देखते हैं कि अगर नियम और कानून नहीं है, व्यवस्था नहीं है, कुछ भी स्ट्रिक्टनेस नहीं है, तो देश में अनुशासनहीनता फैल जाएगी, शांति नहीं रहेगी, अशांति फैल जाएगी। ठीक है, तो देश में जब इतने बड़े देश की, जब हम छोटे से एरिया में ही देखते हैं कि अगर नियम कानून नहीं है तो अव्यवस्था फैल गई, तो अगर हम पूरे देश की बात करें तो अगर वहाँ पे भी नियम कानून नहीं रखे जाएंगे तो पूरे देश में तो आतंक ही मच जाएगा।
पूरे देश में क्या फैल जाएगी? अशांति। तो इसलिए देश में अनुशासन बनाए रखने के लिए, शांति और व्यवस्था बनाए रखने के लिए हमें ज़रूरी है कि एक देश का अपना संविधान हो, जिसमें प्रॉपर तरीके से नियम और कानून लिखे हों कि किस तरीके से एक देश का शासन चलाया जाएगा। ठीक है, तो इसलिए हमें एक संविधान की ज़रूरत है ताकि देश में शासन और व्यवस्था बनी रहे। संविधान क्या है? नियम और कानून ही तो है। तो हमें इन नियम और कानूनों की ज़रूरत क्या क्यों है? ताकि देश में अनुशासन बना रहे, शांति और व्यवस्था बनी रहे। ठीक है, दूसरा हमारा जो कारण है वो क्या है कि सरकार को तानाशाह बनने से रोकने के लिए, बच्चों यहाँ पे ये बनना है, ठीक है, सरकार को तानाशाह बनने से रोकने के लिए। एक सरकार कौन होती है जो देश को चलाती है? अब अगर उस पर किसी भी प्रकार की उसे नियमों में अगर हम नहीं बांधेंगे, उसे हम स्पष्ट रूप से ये नहीं बताएँगे कि उसके क्या कार्य हैं, क्या कर्तव्य हैं, उसे क्या काम करना है, उसे नागरिकों के कौन से अधिकार उन्हें देने हैं, अधिकारों की रक्षा करनी है, तो वो सरकार क्या करेगी? वो तो तानाशाह बन जाएगी। क्योंकि जो भी कोई पोस्ट पर आ जाता है, गद्दी पर आ जाता है, जिसे एक पद मिल जाता है, वो उस पद का भरपूर फ़ायदा उठाता है, ठीक है, और वो उससे कोशिश करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उसका हो, बाकियों का हो या ना हो मर्जी मतलब नहीं है, अपना फ़ायदा हो। और दूसरा, उस पोस्ट के बलबूते वो ये कोशिश करेगा कि दूसरों को वो किस तरीके से परेशान कर सकता है, यानी अपना दबदबा स्थापित कर सकता है, है ना। तो इस चीज़ को रोकने के लिए ज़रूरी है कि उस सरकार पर भी कोई ना कोई नियम और कानून लागू किए जाएं ताकि सरकार तानाशाह ना बन पाए। तानाशाह यानी जो अपनी मर्जी चलाते हैं, जो जिनके सारे अधिकार तो अपने होते हैं और कर्तव्य बाकियों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, ठीक है। तो ऐसी सरकार को हम कहते हैं तानाशाह। तो अगर नियम और कानून नहीं होंगे, सरकार पर भी कोई ऐसा नहीं होगा जो उस पर रोक लगाए, जो उसको किसी नियमों में बांधे, अगर ऐसा नहीं है तो वो सरकार क्या बन जाएगी? तानाशाह। वो सरकार तानाशाह बन जाएगी, ठीक है। तो सरकार को नियंत्रण में रखने के लिए, उसे जन कल्याणकारी बनाए रखने के लिए, उसे तानाशाह बनने से रोकने के लिए हमें नियम और कानूनों की ज़रूरत होती है। और ये नियम और कानून कौन देता है? संविधान, ठीक है, समझ में आया। तीसरा हमारा कारण आता है नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए। नागरिक कौन है? जो एक देश में रहते हैं, ठीक है, उन्हें अधिकार सरकार के द्वारा भी दिए जाते हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं एक लोकतांत्रिक सरकार की तो एक लोकतांत्रिक सरकार में, लोकतांत्रिक शासन में नागरिकों को अधिकार सरकार नहीं देती, बल्कि संविधान के द्वारा दिए जाते हैं। संविधान में लिख दिया जाता है कि भाई ये ये अधिकार हैं जो नागरिकों को दिए जाएँगे, उनसे कोई छीन नहीं सकता। जैसे हमारे देश में भाग, संविधान के भाग तीन में नागरिकों को छह मौलिक अधिकार प्राप्त हैं। समानता का, स्वतंत्रता का, जीवन जीने का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, धार्मिक अधिकार, ठीक है, इस तरह से करके हमारे छह अधिकार हो जाते हैं जो तुम आगे के चैप्टर में, आगे की क्लासेस में पढ़ोगे, ठीक है। तो अब ये अधिकार तो दे दिए, लेकिन मान लो अब अधिकार क्या है? समानता का अधिकार भी सभी व्यक्तियों के साथ समान समानता का व्यवहार किया जाएगा। सभी को अधिकार है गवर्नमेंट जॉब हासिल करने की, सभी को समान अधिकार है पब्लिक प्लेसेस यूज़ करने का। लेकिन मान लो उस पर कोई रोक लगा दे, कोई कह दे कि नहीं भाई ये मंदिर मैंने बनवाया है तो इसमें केवल जिसे मैं चाहूँगा वही आएगा, बाकी नहीं आएँगे, तो क्या ये उचित है? क्या ये समानता है? या एक फैक्ट्री है उसमें कुछ आदमी काम कर रहे हैं, कुछ औरतें, दोनों बराबर काम कर रहे हैं आठ आठ घंटे। आदमियों को तो पर डे उन्होंने हज़ार रुपये दे दिए, लेकिन महिलाओं को पर डे पाँच सौ रुपये दिए। क्या ये उचित है? क्या ये उस महिला के अधिकार के अंदर आता है? क्या ये उसके अधिकारों का हनन नहीं है? ठीक है, इसी तरीके से हमारा देश है, हम कहीं भी घूमने फिरने जाएँ, लेकिन मुझे रोक दिया गया यूपी में जाने से कि भाई नहीं तुम नहीं जाओगे क्योंकि ये रिस्ट्रिक्टेड एरिया और हम तुम्हें जाने की इजाज़त नहीं देते क्योंकि तुम इस फलां धर्म या फलां जाति के नहीं हो। तो क्या वो मेरी स्वतंत्रता का हनन नहीं है? है ना? या मुझे कहा दिया जाता है कि नहीं तुम तुम्हें जो हम कहेंगे वही धर्म का पालन करना पड़ेगा और उस दूसरे धर्म को त्यागना पड़ेगा, क्या वो मेरी धार्मिक स्वतंत्रता का हनन नहीं है? तो इस तरीके से अगर कोई भी मेरे अधिकारों को मान लो छीनने लग जाए, मुझसे मेरी समानता और स्वतंत्रता छीन ले, तो मैं क्या करूँगी उस सिचुएशन में? अगर ऐसा हो तो संविधान ही है जो हमें हमारे मौलिक अधिकार वापस दिलवाता है। हमारे संविधान में ही एक हमारा मौलिक अधिकार है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसके माध्यम से हमें, जिसके माध्यम से हमारे अधिकारों की रक्षा की जाती है, जिसके माध्यम से मेरे मौलिक अधिकारों को मुझे वापस दिलवाया जाता है। संवैधानिक उपचारों के अधिकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट रिट्स जारी करते हैं और मुझे मेरे अधिकार वापस दिलवा देते हैं। इस प्रकार संविधान ही है जो नागरिकों के मौलिक अधिकार देता भी है और साथ ही उनकी रक्षा करने का भी प्रावधान साथ के साथ कर देता है। ठीक है, तो नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए भी हमारे, हमें संविधान की जरूरत पड़ती है। आगे आता है सभी के कर्तव्यों का निर्धारण करता, करना ताकि कोई किसी के अधिकारों का हनन ना कर सके।
अब अगर मैंने, जैसे तुम्हारी पूरी क्लास है, ठीक है, उसमें फिफ्टी टू बच्चे हैं, मैंने फिफ्टी टू के फिफ्टी टू बच्चों को कह, मैंने कहा कि भाई कल ना एक काम करना, एक बच्चा क्लास के लिए एक क्लास पास बना कर ले आना और एक बच्चा जो है एक बड़ा सा पोस्टर पे लिख कर ले मतलब चार्ट पे लिख कर लेके आना इलेवेंथ सी या डी अपनी क्लास, ठीक है। मैंने सबको कह दिया। अगला दिन आया, मैंने पूछा क्या भाई तुम लोग लेकर आए? सबके हाथ खाली, किसी के पास था ही नहीं। क्यों? उन्होंने कहा कि मैडम आपने तो सबसे कहा था, हमने सोचा कि इसने बना लिया होगा या उसने बना लिया होगा। यानी सबका, अगर मैं सबको काम दे देती हूँ तो वो काम किसी का भी नहीं हुआ, सबके कर्तव्य किसी के कर्तव्य नहीं हुआ। तो संविधान के द्वारा सभी के अलग अलग कर्तव्य निर्धारित कर दिए जाते हैं कि भाई विधायिका ये काम करेगी, कार्यपालिका ये काम करेगी, न्यायपालिका ये काम करेगी, नागरिक का अधिकार ये है, नागरिक का कर्तव्य ये है। अब ये सभी अपना अपना काम करेंगे और इसके साथ ही दूसरे के मामले में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ठीक है। तो क्या होता है कि अगर सभी को खुला छोड़ दिया जाए, सभी के काम कर्तव्य निर्धारित, कार्य निर्धारित ना किए जाएं, तो वो काम किसी का नहीं होता, क्योंकि सभी एक दूसरे पर टाल देते हैं। तो ज़रूरी है कि सबको उन डिफाइन कर दिया जाए कि भाई तुम्हारा क्या कार्य और क्या कर्तव्य है, तुम्हें क्या करना है। संविधान यही करता है। संविधान के माध्यम से सभी के कर्तव्यों और कार्यों को निश्चित कर दिया जाता है कि भाई तुम्हारे काम की ये सीमा है, तुम ये कार्य करोगे, इससे बाहर नहीं जाओगे। साथ ही ये भी देखा जाता है कि तुम दूसरे के अधिकारों का भी हनन नहीं करोगे, तुम दूसरे के कार्य क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं करोगे। मेरा काम है, जैसे विधायक का काम है कानून बनाना, वो कानून बनाएगी, लेकिन अगर मान लो विधायिका जजमेंट भी करने लगी तो ये वो न्यायपालिका के कार्यों का हनन कर रही है, न्यायपालिका के अधिकारों का हनन कर रही है, ठीक है। जैसे मान लो मैंने एक मॉनिटर बनाई तुम्हारी क्लास में और मॉनिटर को ये काम सौंपा कि भाई तुम्हारा काम है सभी बच्चों को देखना कि क्या वो रोज़ प्रॉपर ड्रेस पहन कर आ रहे हैं, क्या वो रोज़ प्रॉपर नेल्स उसके कट रहे हैं, और दूसरी लड़की को काम सौंपा कि तुम ये देखोगे कि क्या प्रॉपर तरीके से बच्चे रोज़ अपनी कॉपी लेकर आ रहे हैं। इन दोनों को ये काम सौंप दिया। मॉनिटर ने कहा मैं बोर हो गई रोज़ देख देख के कि किसी ने ड्रेस पहनी है या नहीं पहनी, मैं नहीं कर रही, मैं तो आज से कॉपी चेक करूँगी, ठीक है। अब ये काम किसका था? दूसरी मॉनिटर का। हालत क्या हुई ऐसी सिचुएशन में, जब मैंने रिपोर्ट मांगी तो मुझे पता चला कि कोई नेल्स और ड्रेस देखने वाला तो है ही नहीं, क्योंकि जो फर्स्ट मॉनिटर थे उसने कहा मैं तो इस काम से बोर हो गई, मैंने दूसरा काम करना स्टार्ट कर दिया। तो ये ऐसी स्थिति में क्या हुआ, उसने अपना काम छोड़ के दूसरे के कार्यों को करना शुरू कर दिया। तो ये क्या हुआ, एक तरीके से अपने कर्तव्यों का पालन ना करना हुआ, ठीक है? तो अगर संविधान भी इस तरीके से सभी के कार्यों को निश्चित कर देता है और अगर कोई अपना काम छोड़ छाड़ के दूसरे के कार्य क्षेत्र में जाता है तो वो दंडनीय अपराध होगा, उसके लिए सजा मिलेगी, ठीक? तो संविधान ये निर्धारित करता है कि किसके क्या कार्य होंगे, क्या कर्तव्य होंगे और कोई किसी के अधिकारों का हनन ना करे, उनसे उसे ना छीने। अगला हमारा पॉइंट आता है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपात और संकट के समय देश को मजबूत व्यवस्था प्रदान करना। संविधान जो है उसमें ना केवल उन नियमों और कानूनों का उल्लेख किया जाता है जिसके माध्यम से एक देश की सरकार चलेगी, एक देश का शासन चलेगा नॉर्मल डेज में जब शांति है, बल्कि वो व्यवस्था भी कर देता है कि मान लो एक देश पर कोई आपातकाल आ जाए, कोई संकट आ जाए, संकट किस मायनों में, यानी कोई देश हमारे देश पर हमला कर दे या देश में ही कोई आ, संकट की स्थिति पैदा पैदा हो जाए, देश में ही दो ग्रुप आपस में लड़ने भिड़ने लग जाएं, तो उस स्थिति में क्या होता है, अगर देश पर कोई दूसरा देश हमला कर दे या देश के अंदर ही कोई खतरा पैदा हो जाए, दो ग्रुप आपस में लड़ने लग जाएं, तो क्या हो जाती है, शांति भंग हो जाती है, अव्यवस्था फैल जाती है। तो इस सिचुएशन में देश कमज़ोर हो जाता है। लेकिन संविधान में ऐसी सिचुएशन के लिए भी पहले से ही नियम बना दिए जाते हैं। तो अगर संविधान संविधान में पहले से ही लिख दिया जाता है कि अगर मान लो देश पर कोई आपातकाल आ जाए, कोई संकट की स्थिति आ जाए, तो देश को सुचारू रूप से चलाने के लिए उस समय क्या व्यवस्था होगी। जैसे हमारे देश में यह है कि अगर देश में आपातकाल की स्थिति आ जाती है तो उस समय हमारे देश की केंद्रीय सरकार को पावर्स दे दी जाती हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर्स दे दी जाती हैं कि वो इस संकट से निपटने के लिए क्या करे, और देश सुचारू रूप से भी चल पाता है और हम उस संकट से भी आसानी से निपट जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमें देश में संविधान की आवश्यकता क्यों होती है। एक बार फिर से देख लो, आपात या संकट के समय देश को मजबूत व्यवस्था प्रदान करने के लिए सभी के कर्तव्यों का निर्धारण ताकि कोई किसी के अधिकारों का हनन ना कर सके, नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए, सरकार को तानाशाह बनने से रोकने के लिए, देश में अनुशासन और शांति एवं व्यवस्था बनाए रखने के लिए हमें संविधान की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, अब हम अपनी नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि आखिर संविधान के क्या।